So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। So good morning, good evening, good afternoon, good night, जो भी टाइम आप ये रीडिंग देख रहे हो गाइस। सो यस, आज हम देख लेते हैं आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही होगी, कौन सी आपके विशेस फुलफिल होने वाली हैं आने वाले समय में। सो, आपके डिज़ायर्स के ऊपर है ये रीडिंग, ओके। आपकी इच्छाएं कौन सी ऐसी हैं जो फुलफिल हो सकती हैं, आपको उम्मीद है, लगा सकते हो, आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि यस ये वाली wish मेरी पूरी हो सकती है आने वाले समय में, ओके। सो यहाँ फर्स्ट पाइल है हार्मनी कार्ड, और अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ वन से लेकर फिफ्टीन के बीच में आती है तो आपके लिए फर्स्ट पाइल है। और यहाँ पे सेकंड पाइल है मटेरियल हार्वेस्ट की एनर्जीज, और अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ सिक्सटीन से लेकर थर्टी वन के बीच में आती है तो आपके लिए सेकंड पाइल है, ओके। सो दोनों ही पाइल्स आपके सामने हैं, आप चूज़ कर लीजिए, ओके। एंड ऑल्सो गाइस, अगर आप न्यू हो चैनल पे तो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ओके। बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन की रिगार्डिंग पर्सनल रीडिंग लेनी है, डेफिनेटली आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, ओके। सो स्टार्ट कर लेते हैं गाइस आपकी रीडिंग को से जिन्होंने भी हार्मनी कार्ड को पिक किया है, ओके। सो फर्स्ट पाइल, यहाँ पे आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं। सो फर्स्ट पाइल, जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ वन से लेके फिफ्टीन के बीच में आती है, या जिन्होंने भी हार्मनी कार्ड को पिक किया है तो आपके लिए फर्स्ट पाइल थी, ओके। सो यस, देख लेते हैं गाइज आपके लिए क्या आ रहा है, कौन सी आपकी विशेस फुलफिल होने वाली हैं, ओके, आने वाले समय में। सो, यहाँ पे गाइज सबसे पहले तो आपके लिए हार्मनी पाइल आई है, हार्मनी की एनर्जीज आई हैं फर्स्ट पाइल आपके लिए मेन, ओके। सो ये एनर्जीज जो मुझे शो कर रही हैं, सबसे पहले तो ये लवर्स कार्ड की एनर्जी शो करती है मुझे, ओके। सो यस, मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पास ना ऑप्शंस आने वाली हैं लव लाइफ में आने वाले समय में। ये wish भी हो सकती है आपकी कि यस मुझे ऑप्शंस चाहिए, या फिर अगर ऐसी कोई wish नहीं है आपकी तो यस मुझे ऐसा लग रहा है कोई पार्टनर चाहते हो आप जिनसे आपको कमिटमेंट मिले, जिनसे आपकी शादी हो, ऐसे कोई पार्टनर की आपकी इच्छा है। सो डेफिनेटली आपकी लाइफ में वो पर्सन आते हुए दिखेंगे फ्यूचर में, ओके। अगर career में देखें तो बहुत अच्छे, मतलब मैं सभी चीज़ों में यहाँ पे देख पा रही हूँ आपकी wish हो सकता है सभी लोग आपको प्यार करें, आपके साथ अच्छे से बिहेव करें, अच्छे से आपके साथ डील करें, ओके। सो यस, वैसे ही होते हुए दिख रहा है मुझे यहाँ पे। marriage की एनर्जीज हैं, अगर आपकी wish है आपको शादी चाहिए, मतलब होता है ना कि यस अभी मुझे marriage चाहिए और कुछ नहीं चाहिए मेरी लाइफ में, सो डेफिनेटली वो भी एनर्जीज यहाँ पे होते हुए दिख रही हैं।
So yes, have patience, सब कुछ होगा। सिक्स नंबर है, लव और हार्मनी की ही एनर्जीज को शो करता है six number. Okay, so yes, love is coming towards you guys, love is coming in your life. So yes, बहुत सारा प्यार यहाँ दिख रहा है। बाकी टैरो के थ्रू देखेंगे हम कैसी एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए। ओके, आपके लिए जेमिनाई साइन इंपॉर्टेंट होता है, मिथुन राशि। सो यहाँ से हम देखेंगे आज क्या एनर्जीज हैं आपके लिए, क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए, क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए, कौन सी आपकी विश फुलफिल हो सकती है आने वाले समय में। सो, यहाँ पे है सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स की energies. Okay, the magician card की एनर्जीज है यहाँ पे। ओके जी, nine of pentacles, okay great. Son of wands means knight of wands, okay great. The hierophant की एनर्जीज है यहाँ पे। ओके जी, सो यहाँ पे सन ऑफ कप्स की energies. Okay, so bottom of deck guys यहाँ पे आपके लिए है सेवन ऑफ कप्स कार्ड की एनर्जीज और middle middle of the deck है यहाँ पे eight of pentacles. Okay, so guys यहाँ पे क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए? यहाँ पे सेवन सेवन की एनर्जीज है सबसे पहले तो, है ना, सेवन सेवन एंजल नंबर आपको दिख सकता है। अभी जस्ट मुझे फोर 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 दिखा है ना, ट्रिपल फोर की energies. So angels are with you. आप बहुत स्पिरिचुअल होते हुए दिख रहे हो, ठीक है, भगवान को बहुत मानने वाले बन रहे हो यहाँ पे। एंड केतु की एनर्जीज आपके अंदर आते हुए दिख रही है। कहीं ना कहीं थोड़ा अकेले रहने का मन आपका हो रहा है, बट यूनिवर्स आपको कहना चाहते हैं अब और अकेला नहीं, अब आपकी तरफ पार्टनर भेजे जा रहे हैं। अरेंज marriage के थ्रू ये love, या लव marriage को अरेंज बना के यहाँ पे शादी के चांसेस यहाँ पे बन रहे हैं आपके लिए। Okay, seven of wand show करता है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में आ, आप लड़ रहे हो, आपके लिए लव marriage की एनर्जी ज़्यादा है यहाँ पे। ओके, मतलब लड़ रहे हो आप अपनी शादी के लिए, marriage के लिए, सभी सिचुएशंस आपने मैनिफेस्ट किया है इस चीज़ को, ठीक है, मैनिफेस्ट कर भी रहे हो आप। ओके, मैजिशियन की एनर्जीज हैं, आप अपने लिए शादी मैनिफेस्ट कर रहे हो बिकॉज यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल आप अपने लिए इंडिपेंडेंस को मैनिफेस्ट कर रहे हो, आपको चाहिए आप इंडिपेंडेंट हो जाओ, ठीक है, ये एनर्जीज भी आपके लिए दिख रही हैं। हायरोफेंट है, अरेंज marriage आप अपने लिए मैनिफेस्ट कर रहे हो, मतलब अगर आपकी लव भी होनी है आप उसको अरेंज बना के करना चाहते हो यहाँ पे। ओके, सन ऑफ कप्स है यहाँ पे, नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी है। सो ऑल्सो आपकी तरफ कोई पर्सन भी आ रहे हैं जो बहुत स्लो स्पीड में आ रहे हैं, बट हाँ उनके पास कमिटमेंट का कप है, ठीक है, या फिर मतलब उनके पास इमोशंस का कप है आपके लिए, इमोशंस उनके लिए आपके लिए ही ओपन है, ओके, आपके लिए ही इमोशनली वो फील कर पाते हैं, ओके। सो ये एनर्जीज दिख रही हैं। सन ऑफ वॉन्ड्स अगेन दो सन्स हैं यहाँ पे। सन्स का होना ब्लेसिंग्स को शो करता है डेफिनेटली, मैं बहुत बार बता चुकी हूँ आपको। पेज ऑफ सॉरी पे सॉरी पेज की एनर्जीज नहीं है, नाइट ऑफ कप्स और नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जीज हैं। सो यस, कोई ना कोई पर्सन यहाँ पे आ रहे हैं, या तो दो पर्सन हो सकते हैं या एक ही पर्सन के अंदर ये दोनों ही एनर्जीज हो सकती है। एक तरफ तो वो बहुत इमोशनल हो सकते हैं, एक तरफ बहुत ज़्यादा पैशनेट एनर्जीज में हो सकते हैं, ओके। एंड यस, हायरोफेंट की एनर्जीज, अरेंज marriage या फिर टीचिंग फील्ड। अगर मैं हम फाइनेंशियली भी देखें, टीचर की जॉब मिल सकती है आपको। अगर गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, यस आपका आपको बहुत कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, मतलब बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन उस एग्ज़ाम के लिए हो सकता है, बट हाँ आपका क्लियर मुझे हो रहा है, दिख रहा है, मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि यस आप बहुत हार्ड वर्क कर रहे हो, आप क्लियर कर लोगे उस एग्ज़ाम को। आप अब इंडिपेंडेंट होना चाहते हो, आप हार्ड वर्क कर रहे हो बहुत ज़्यादा, ठीक है, इस जॉब को पाने के लिए, आप इस चीज़ को पाने के लिए आप बहुत हार्ड वर्क कर रहे हो और यस वो चीज़ आपकी फुलफिल भी होते हुए दिखेगी आपको। इसके जस्ट नीचे ही नाइन ऑफ कप्स भी है। आपकी wish fulfilment का कार्ड आ चुका है, सो आपकी इच्छा पूरी ज़रूर होगी, डोंट वरी, ओके। बस हार्ड वर्क करते जाओ। अगर आपको जॉब चाहिए, आपको career में सफलता चाहिए, बस आपको हार्ड वर्क करने के लिए कहा जा रहा है, अच्छे से स्टडी करो, जो चाहिए, जो जो जॉब चाहिए आपको वो मिल जाएगी, ओके, डोंट वरी। या कहीं ना कहीं से तो आप अर्निंग करना स्टार्ट कर दोगे। अगर आपको पैसा चाहिए, पैसा मैनिफेस्ट कर रहे हो आप, ठीक है, पैसा आपकी तरफ आ रहा है, money is coming towards you, because यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल्स है, money की बहुत अच्छी एनर्जी दिख रही है आने वाले समय में, okay, money is coming toward you. So यहाँ से क्या एनर्जीज हैं आपके लिए देख लेते हैं, ओके। कहीं ना कहीं गाइज ऑब्स्टेकल्स, चैलेंजेस आ रखे हैं आपकी लाइफ में, आपकी wish है कि आप इनसे निकल पाओ अच्छे से, आप इनको मतलब इनसे छुटकारा आपका हो जाए। कोई रुकावट आ रही थी आगे बढ़ने में, वो रुकावट यहाँ पे ख़त्म होते हुए दिख रही है, ठीक है। सो एंजल्स आपके इसमें हेल्प कर सकते हैं। यहाँ पे आपके लिए सोलमेट की एनर्जीज हैं, okay, soul family, soul mates आपको मिल सकते हैं, आपकी wish हो सकती है आपके सोल आपके सोलमेट आपको मिल जाए, वो आपकी फुलफिल हो सकती है। आपको ये है कि आपके फ्रेंड सर्कल में आपकी अच्छी बनती रहे, वो यस यहाँ पे होता हुआ दिख रहा है।
आप सबके साथ प्यार भरा रिलेशन बनाए रखना चाहते हो, ठीक है, चाहे कुछ भी रुकावट आ जाए, बट आप नहीं चाहते किसी को छोड़ना। सो डेफिनेटली आपके लिए ये भी एनर्जीज दिख रही हैं कि यस वो एनर्जीज आपके लिए हैं। होप रखिए गाइज आपकी लाइफ में सब कुछ अच्छा होगा, होप की एनर्जीज यहाँ पे हैं। हैप्पी हो जाइए, आपकी विशेस फुलफिल होने वाली हैं। स्टार कार्ड की एनर्जीज हैं। ओके, सो यस, इच्छा पूर्ति यहाँ पे दिख रही है, जो भी wish आपकी है वो होगी फुलफिल। एंड आपकी हीलिंग की भी एनर्जीज यहाँ पे मुझे फील हो रही हैं। सो यस डेफिनेटली आपकी हीलिंग भी होते हुए मुझे यहाँ पे दिख रही है। एंड कुछ लोगों की लाइफ में गाइस ट्रांसफॉर्मेशन भी आते हुए दिख रही है, जिससे भी ये रीडिंग मैच हो रही है, जो भी लोग ये देख रहे हैं रीडिंग को, है ना, उनकी यहाँ पे wish भी फुलफिल हो रही है और यस चेंज भी आपकी लाइफ में आ रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन आ रही है आपकी ज़िंदगी में। कोई ना कोई पॉजिटिव चेंज ही दिख रहा है, नेगेटिव चेंज नहीं दिख रहा है। पॉजिटिव चेंज ऐसे हो सकता है जो भी रुकावटें हैं आपने वो लाइक होता है ना फे, मतलब फेस कर ली हैं, अब भगवान ने जो भी आपके टेस्ट लेने थे वो ख़त्म हो चुके हैं, अब आप आगे बढ़ रहे हो, ठीक है। And change is positive because यहाँ पे फर्म फाउंडेशन भी है। डेफिनेटली आपको ये भी बोला जा रहा है अपने लिए फर्म फाउंडेशन क्रिएट कर रहे हो आप, आने वाले समय में अपने लिए फाउंडेशन क्रिएट करते हुए दिख रहे हो, ठीक है। Bottom of a deck is the universe is here. So yes universe आपके साथ है गाइज इस डिसीजन में, ठीक है। कुछ भी आप कर रहे हो उसमें यूनिवर्स आपका साथ देते हुए दिख रहे हैं, भगवान आपका साथ देते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। So angels are with you. So यहाँ पे ये एनर्जीज हैं आपके लिए। 21 number, 3 number, 6 number, 5 number, 17, 8, 13, 4, ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं गाइज। एंड यस आपको यही कहा जा रहा है अगर कोई रिलेशनशिप है तो उसके भी फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग क्रिएट करो सो that आगे आने वाले समय में कोई इशू ना हो आपको, ठीक है। आपके लिए ये भी एनर्जीज है कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं अगर career की लव लाइफ है, मतलब career लाइफ है आपकी, उसमें भी पहले अपने बेसिक्स क्लियर करो, अपने फाउंडेशन क्रिएट करो, ठीक है। सो अगर फर्म फाउंडेशन क्रिएट करोगे डेफिनेटली आगे स्ट्रॉन्ग आगे आपकी फाउंडेशन रहेगी, है ना। सो लाइक आप एक घर बनाते हो उसकी भी पहले नींवें भरते हो, ठीक है, फिर उस घर को ऊपर उठाने स्टार्ट करते हो, है ना। सो यस वैसे ही यहाँ पे भी एनर्जीज हैं और यहाँ पे ये भी energy loved ones in heaven, okay. So thank you loved one in heaven for drawing close at this time. So yes आपको कहा जा रहा है आपके जो लव्ड वंस हैं जो हेवन में हैं इस टाइम, ठीक है, वो आपके आस पास हैं इस टाइम, उनसे अपना आशीर्वाद मांगिए, ठीक है। जो भी आपकी इच्छाएँ हैं उन पूरी की जाएं, आप ऐसे मांगिए। सो यस डेफिनेटली आपकी लाइफ में वो सब विशेज़ आपकी फुलफिल की जाएंगी, ओके। एंड यस Live your joy, happy happy energies में रहो। Okay, thank you angels for supporting me as I follow my joy. So अगर आप जिस चीज़ में खुश होते हो वो काम करते हो गाइज, तो डेफिनेटली एंजल्स आपको सपोर्ट कर रहे हैं उस चीज़ में, ठीक है। एंड एंजल्स आपके साथ खड़े हैं जिस भी सिचुएशन में आपको उनको लेके आना है अपनी लाइफ में, खड़े करना है उनको अपने साथ। Okay, so the miracle of forgiveness, माफ़ करना सीखो गाइस। आर्कएंजल जेरेमियाल यहाँ पे आपको ये हेल्प कर रहे हैं माफ़ करना। अगर आप किसी सिचुएशन में किसी को माफ़ नहीं कर पा रहे हो, सो गाइस आपको कहा जा रहा है कर दीजिए माफ़, ओके, डोंट वरी। सो यहाँ पे गाइस आपके लिए आर्कएंजल जेरेमियाल हेल्प कर रहे हैं लोगों को माफ़ करने में, ठीक है। सो ऑल्सो यहाँ पे स्पिरिट एनिमल की एनर्जीज आई हैं। So thank you animal kingdom for blessing my path with love. आपको ये कहा जा रहा है कि यस आर जो एनिमल किंगडम है वो भी आपकी हेल्प कर रहा है आपकी love लाइफ में, या जिस पाथ में आप चलना चाहते हो, जिस चीज़ पे आपको प्यार है उस चीज़ में आपको एनिमल किंगडम भी हेल्प कर रहे हैं। Okay, so move your body guys, अपनी बॉडी को मूव करिए। Thank you angels for motivating me to move my body and energy. So yes, आपको कहा जा रहा है अपनी बॉडी को मूव करिए। एंजल्स आपकी हेल्प कर रहे हैं कि आप अपनी बॉडी को थोड़ा हिलाइए जुलाइए, ठीक है, सो that आप हेल्थी रह पाओ, एक्सरसाइज करिए, ठीक है। आने वाले समय में आप देख भी पाओगे कि यस आप एक्सरसाइज कर रहे हो। Bottom of deck spiritual gifts. So आपको बहुत सारे स्पिरिचुअल गिफ्ट्स मिल सकते हैं गाइस, स्पिरिट्स आपको गिफ्ट दे रहे हैं। आर्क एंजल रेजियाल आपकी लाइफ में आ रहे हैं, ठीक है। Thank you Raziel for helping me channel my gifts and talents. So वो आपकी हेल्प कर रहे हैं आपके गिफ्ट्स और टैलेंट्स को चैनल करने में, ठीक है। एंड यस, यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों ही हाथ, आपका थर्ड आई चक्र, आपका हार्ट चक्र, सो ये चारों चारों जगहों से आपके अंदर एनर्जीज आते हुए दिख रही हैं, ठीक है। सो यस, ऐसा हो सकता है कि आपका हार्ट चक्र भी ओपन हो रहा है, बीच में हेल्प की जा रही है आपके हार्ट चक्र के थ्रू। आपके हैंड्स में कोई पावर आते हुए दिख रही है, आपको स्पिरिचुअल गिफ्ट मिल सकता है, आप हाथों से कोई काम कर सकते हो लोगों के लिए, लोगों की भलाई के लिए। आपका थर्ड आई चक्रा भी ओपन होता हुआ मुझे यहाँ पे दिख रहा है, आपकी ये wish पुरी हो सकती है। ओके, अब मैं अपने हैंडमेड कार्ड्स के थ्रू गाइस आपके लिए देख लेती हूँ कौन सी एनर्जीज आना चाहती हैं यहाँ पे आपके लिए। ओके, एमेथिस्ट प्लस दासना गाइस, ये भी आपके लिए एक wish fulfilment का ज़रिया बन सकता है। लाइक आप एमेथिस्ट ब्रेसलेट, क्रिस्टल, जैसे भी मर्जी आप परचेज़ कर सकते हो। अगर आपको मुझसे भी परचेज़ करना है तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम कर लेना, ठीक है। आप एमेथिस्ट के साथ अपनी दास्तां लिखते हुए दिख रहे हो मुझे यहाँ पे।
एंड यस ब्लैक शीप, मतलब एमेथिस्ट आपकी हेल्प करेगा अगर वो आपके पास रहेगा क्रिस्टल, कि आप अपनी लाइफ में इम्पॉर्टेंट अपनी कोई दास्तां लिख पाओ, कुछ ऐसा चीज़ जो आपको लगता भी नहीं आप वो कर पाओगे और वो आपका होगा उससे, ठीक है। ब्लैक शीप, सो आप एक ब्लैक शीप की एनर्जीज में हो सकते हो गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट एनर्जीज हो सकती हैं यहाँ पे आपके अंदर जो बाहर आ सकती है लोगों के सामने। लियो एनर्जी, ओके। सिंह राशि, लॉयन की एनर्जी, रोर करना, कॉन्फिडेंस आना। लियो तो आपको पता ही है पावरफुल होते हैं, है ना। सो यस, वो एनर्जीज भी आपके अंदर आते हुए दिख रहे हैं सिंह राशि की। ट्रू फीलिंग्स गाइस, किसी के आपके लिए ट्रू फीलिंग्स यहाँ पे जाहिर होते हुए दिख रहे हैं। ट्रू फीलिंग्स कोई अपना शो कर सकता है यहाँ पे। अपनी एक्स्ट्रा money आपको मिलते हुए दिख रही है कहीं ना कहीं से। लाइक अगर आप कुछ इतना सा अर्न कर रहे थे ना, तो आगे जाके वो बहुत बड़ी अमाउंट बन जाने वाली है, ओके। सो या फिर ऐसा हो सकता है दस गुना ज़्यादा अमाउंट आपको मिलने लग जाए अब जितना पहले आपको मिलता था, ठीक है। सो नो मोर गिल्ट की एनर्जीज हैं, आपको कहा जा रहा है डोंट वरी, गिल्टी फील मत करो। जो भी आपने किया है वो सही किया है, जो आप कर रहे हो वो सही करोगे, कर रहे हो, ठीक है, और जो करोगे वो सही करोगे। गिल्ट कभी मत अपनी लाइफ में लेके आओ, बिकॉज अगर आप गिल्टी फील करने लग गए गाइस, तो ये जो एक्स्ट्रा money की ब्लेसिंग्स हैं ये आपकी लाइफ में आना बंद हो जाएंगी। अगर आप बहुत ट्रू फीलिंग्स कोई पर्सन अपनी जाहिर करना चाहता है वो भी नहीं कर पाएगा अपनी, ओके। एंड यस, कोई अगर अपनी एनर्जीज ऐसी दिखाना चाहता है जो आपके लिए कुछ भी कर सकता है वो भी नहीं कर पाएगा, बिकॉज अगर आप ही गिल्टी फील करोगे तो कौन ही आपका साथ देगा, है ना। अगर आप अपने नहीं हुए तो कौन आपका हो सकता है। सो ये एनर्जीज यहाँ पे हैं। बॉटम ऑफ डेक एल ओ ए की यूज़ करो, लॉ ऑफ अट्रैक्शन का यूज़ करते हुए आप लोग मुझे दिख रहे हो, जो कुछ लोग कर रहे हैं यहाँ पे गाइस, ओके, एल ओ ए का यूज़। सो यस, आपके लिए बहुत अच्छी एनर्जीज हैं, इंपॉर्टेंट यहाँ पे एनर्जीज हो सकती हैं। सो यस, आपको कहा भी जा रहा है लॉ ऑफ अट्रैक्शन का यूज़ करो, मैनिफेस्ट uh, करो अपने लिए चीज़ों को एंड लेट गो कर दो मैनिफेस्ट करके। एनीवेज गाइज, अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो so like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye guys. तो हेलो एवरीवन गाइस, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. Second pile जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ गाइस 16 से लेके 31 के बीच में आती है, तो आपके लिए सेकेंड पाइल थी, ओके। सो यहाँ फिर आपने इंट्यूटिवली कार्ड पिक किया है अपने लिए मटेरियल हार्वेस्ट का। सो यहाँ पे देख लेते हैं आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं, ओके। आपको आपकी कौन से विशेस फुलफिल होने वाली हैं आने वाले समय में, कौन सी आपकी इच्छा है, डिज़ायर्स हैं जो यहाँ पे फुलफिल होंगी, ओके, पूरी होंगी मीन्स। सो यहाँ पे गाइस आपकी wish है कि आपके पास कोई कमी ना हो। यहाँ पे फ्रूट्स भी पड़े हैं, यहाँ पे money भी है, यहाँ पे बर्तन भी है, लाइक मतलब यहाँ पे सन की एनर्जी है इसके सिर के पीछे है ना। सो येलो एनर्जीज बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं आने वाले समय में आपके लिए। या फिर गाइस आपके लिए मटेरियल हार्वेस्ट के न, आपने बहुत कुछ लाइक होता है ना कि ऐसे अभी आपने बीज बोया है फिर उसको हार्वेस्ट करना है, ठीक है। सो यहाँ पे वही चीज़ है कि हाँ आपने बहुत काम किया है, अब नतीजा मिलने का मतलब रिजल्ट्स मिलने का टाइम आपको आ गया है, ठीक है। सो ये वो एनर्जीज हैं, ओके। या फिर ये पैसे के रूप में हो सकता है, love के रूप में हो सकता है, ठीक है। किसी भी वे में ये पर्स विच ये चीज़ें आ सकती हैं आपकी लाइफ में, ठीक है। आपकी wish पूरी हो सकती है। सो नाइन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर मैं आपको ये चीज़ दिखाऊं, पीछे जो इसके दृश्य बना हुआ है, ये गाइस ऐसा लग रहा है जैसे कोई गवर्नमेंट प्लेस है, पॉलिटिशियन, पॉलिटिक्स, लाइक लाइक ऐसी जगह दिख रही है जैसे लॉयर है, जजेस की जगह है, ठीक है, लाइक है ना, मतलब हाई कोर्ट्स हैं, मतलब वो वैसी जगह है यहाँ पे दिख रही है, ठीक है। सो I think आप ऐसे प्लेस पे जा सकते हो आने वाले समय में, या फिर लाइक अगर कुछ ऐसी एनर्जीज का इस पता नहीं क्यों मुझे ये चीज़ दिख रही है, बट हाँ कुछ लोगों के ऊपर केस है तो ऑफ कोर्स आपके लिए वहाँ से जो आपका मतलब कर्मा किया होगा, मतलब अगर आप सही होगे तो आपको उसमें सही फल मिलेगा, अगर आप गलत हो गए उस सिचुएशन में तो आपको मतलब सज़ा मिल गई, ठीक है। मतलब ऐसी कुछ एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं, जस्टिस होता हुआ दिख रहा है in the general sense, okay. आपके लिए जस्टिस के यहाँ पे एनर्जीज हैं। नाइन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है गाइस, नौ नंबर की एनर्जीज यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो सकती हैं आपके लिए। सो, यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए क्या एनर्जीज और आ रही हैं आपके लिए, ओके। आपकी कौन सी विशेस फुलफिल होने वाली हैं, ओके। सो यहाँ पे the fool card है, टू ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज आई हैं यहाँ पे, ओके। डॉटर ऑफ कप्स की एनर्जीज हैं, ओके जी। टू ऑफ स्वॉर्ड्स, ओके। यहाँ पे स्टार कार्ड की एनर्जीज आपके लिए, और लास्ट कार्ड यहाँ पे क्या है आपके लिए, ओके, द डेविल कार्ड की एनर्जीज है, bottom of deck guys, two of cups की एनर्जीज है, मिडिल एनर्जीज है यहाँ पे seven of wands, okay. So कोई ऐसी सिचुएशन हो सकती है, love ऑफर, या कोई ऐसी सिचुएशन जिसमें आप कंफ्यूज हो, कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा है, फाइट हो रही है, ठीक है, थोड़ी कंफ्यूजन की एनर्जीज हैं। यस, uh, कहीं ना कहीं आपका माइंड ऐसा हो रहा है कि यस ये हो सकता है, ये हो सकता है, आप बहुत बिजी हो रखे हो अपनी लाइफ में, जिस वजह से, है ना। सो ये एनर्जीज हो सकती है आपके लिए। आप देख सकते हैं टू टू और टू, टू टू की एनर्जीज हैं यहाँ पे थ्री टाइम। सो दो नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ट्रिपल टू आपके लिए इंपॉर्टेंट नंबर हो सकता है। सो love की एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं, आपकी love लाइफ यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट दिख रही है आने वाले समय में। कुछ मतलब उसके रिगार्डिंग कोई wish आपकी पूरी हो सकती है। आपकी, आप बहुत कंफ्यूज हो, लाइक फॉर एग्जांपल आपके आगे दो रिश्ते आए हैं ना शादी के लिए, तो एक आपको पसंद आया, दूसरा भी आपको पसंद आया, अब आप कंफ्यूज हो किसको चूज़ करना चाहिए, दोनों ही एक से एक हैं, ठीक है। बट हाँ, अब आपके आगे ऑप्शन है कि हाँ आप चूज़ करो उसमें से। सो, अब आप किस चीज़ के थ्रू चूज़ करोगे कि आपके इमोशंस किसके साथ जुड़ रहे हैं ना ज़्यादा, कौन आपके लिए अच्छे से एनर्जीज मतलब फील करवा पा रहा है, आपको किसकी तरफ अट्रैक्शन हो रही है। सो ये चीज़ें आपको हेल्प करेंगे उस टाइम, आपके इमोशंस बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, ओके। एंड यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आप बहुत बिजी रह रहे हो, मतलब आप बिज़ी होना चाहते हो I think, है ना, अपनी लाइफ में, कि कोई ना कोई काम करने लग जाओ जिससे आपको अर्निंग होने लग जाए, उसमें आप बिज़ी हो जाओ। सो येस, आपको वहाँ से अर्निंग भी होते हुए दिख रही है। एंड आपके लिए फूल की एनर्जी, अगर आप कहीं ट्रैवल करना चाहते हो गाइस, डेफिनेटली आपके लिए ट्रैवलिंग के चांसेस यहाँ पे बन रहे हैं। कहीं ना कहीं आप घूमने जा सकते हो, कहीं ना कहीं आप अपनी लाइफ में इंजॉय करते हुए दिख रहे हो, फ्रीडम फील कर रहे हो, ठीक है। एंड यहाँ पे मासूम की एनर्जी, मतलब एक छोटा सा चूज़ा है ना, मासूम सा। सो यस, शून्य की एनर्जीज में जाते हुए दिख रहे हो बहुत ज़्यादा आप, मतलब कि किसी से कोई मतलब नहीं है, कोई मतलब कुछ नहीं है आपका, ठीक है। सो ऐसी कुछ एनर्जीज जिसमें आपको लगे कि शून्य की एनर्जीज में हूँ मैं अब। सो शून्य की एनर्जीज यहाँ पे आई भी हैं आपके लिए। हाँ, यहाँ पे आपकी विशेस फुलफिल हो रही हैं, स्टार कार्ड की भी एनर्जीज हैं, डेफिनेटली आपकी हीलिंग होते हुए दिख रही है। अगर आप अपने आप को हील करना चाहते हो तो वो भी यहाँ पे होता हुआ दिख रहा है। आपकी हीलिंग की एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं, ठीक है। आप अपने आप को हील कर रहे हो, अपने आप को रिलैक्स फील करवा रहे हो, अपनी इच्छा पूरी कर रहे हो, जहाँ आपको जो करने का मन है वो आप कर रहे हो, ठीक है। Daughter of cups means page of cups की एनर्जी है, कहीं ना कहीं कोई अपॉर्चुनिटीज़ आते हुए दिख रहे हैं बिजनेस में, ठीक है। इमोशनल अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती हैं, love अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती हैं, प्रपोजल आ सकता है आपको किसी वाटर साइन की पर्सन की तरफ से। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस राशि आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकती है। सो, आपकी wish भी हो सकती है कि आपको आप मतलब मुझे ऐसा लग रहा है आप बहुत ऑब्सेशन फील कर रहे हो, शायद आप इस ऑब्सेशन से, नेगेटिव थॉट से बाहर निकलना चाहते हो। Uh, किसी चीज़ के लिए ऑब्सेशन हो सकता है, पॉजिटिवनेस हो सकती है यहाँ पे किसी love पर्सन पार्टनर के लिए, या फिर money की वजह से, जिसकी वजह से आपको स्ट्रेस हो रहा है, कंफ्यूजन में आ रहे हो आप, थोड़ा टायर टायर्डनेस की एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं।
आपका माइंड मतलब शांत नहीं है जिस वजह से। सो आपकी wish हो सकती है आपको रिलैक्स होना है, हील होना है इन सब चीज़ों से। सो डेफिनेटली आप वो होते हुए दिख रहे हो। यहाँ पे स्टार कार्ड ही ये शो कर रहा है। ओके, सो यस, ऑब्सेशन हो सकता है आपको money पाने का, तो वो भी यहाँ पे पूरा हो सकता है। अगर आपको पैसा पाने की ज़िद है कि मुझे पैसा चाहिए, चाहिए, इतना पैसा चाहिए, सो डेफिनेटली आपको वो मिलेगा। हाँ जी मिल जाएगा, बट हाँ आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूजिंग की एनर्जीज हैं, यहाँ पे कंफ्यूजन की एनर्जीज हैं, ठीक है। सो वो चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं आपके लिए। एरीज साइन, कैप्रिकॉन साइन या फिर आपके लिए एक्वेरियस राशि इंपॉर्टेंट हो सकती है। love लाइफ यहाँ पे अच्छी दिख रही है। आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा केयर करते हुए दिख रहे हो, एक दूसरे के love की अफेक्शन एक दूसरे को शो करते हुए दिख रहे हो आप दोनों। कंपैशनेट की एनर्जीज हैं यहाँ पे, पैशनेट हो आप दोनों एक दूसरे के लिए, पॉजेसिव हो, ऑब्सेशन है एक दूसरे के लिए। यस, टू ऑफ कप्स है यहाँ पे। कोई वाटर साइन के ही पर्सन आते हुए दिख रहे हैं गाइस यहाँ पे। ओके, सो यहाँ से क्या एनर्जीज आ रही हैं और आपके लिए क्या देख लेते हैं। ओके, कौन सी आपकी इच्छा पूरी हो रही है, यहाँ से क्या एनर्जीज आ रही हैं। बाकी guys thank you so much जिन्होंने भी अपनी पर्सनल रीडिंग बुक करवाई है, thank you, thank you so much guys. And also I hope आपकी वो विशेस फुलफिल हों जो भी आपने अपनी रीडिंग्स के थ्रू, पर्सनल रीडिंग्स के थ्रू मुझे पूछा है, ठीक है। And God bless you sister and brothers जिन्होंने भी पर्सनल रीडिंग्स बुक करवाई हैं उससे। एंड यस, वेट कर लिया करो गाइस थोड़ा सा, है ना, कि हाँ मिल जाएगी हमें हमारी रीडिंग। एंड यहाँ पे गाइस थर्ड आई चक्रा की एनर्जीज हैं। आपका थर्ड आई चक्रा ओपन हो सकता है गाइस, बिकॉज आपको शायद यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कंफ्यूजन है, जिसमें से आपको निकलने के लिए अपना थर्ड आई चक्रा ओपन करवाना ही पड़ेगा या करना ही पड़ेगा। Okay, so deception and envy की एनर्जीज है, ये शो करता है कहीं ना कहीं कि आपको अपने थर्ड आई चक्रा के ऊपर काम करना चाहिए, बिकॉज इस टाइम आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं आप बहुत कंफ्यूज हो, आपकी लाइफ में बहुत सारे ऑब्स्टेकल्स एंड चैलेंजेस आ रखे हैं। सो, यहाँ पे आपको अपने तीसरे नेत्र को खोलने की ज़रूरत है सो दैट आपकी हेल्प हो पाए कि इस सिचुएशन से कैसे निकलना है, कैसे इसको फेस करना है या कैसे इस सिचुएशन से लड़ना है, है ना। सो फाइव, सिक्स और सेवन नंबर, सी दिस, वाओ, पाँच छः सात। सो सिंक्रोनिसिटी यहाँ पे दिख रही होगी आपको। Okay, partnership and alliances. Okay, First chakra, okay, base chakra की एनर्जीज आई हैं। बॉटम ऑफ डेक गाइस यहाँ पे टेम्पटेशंस की एनर्जीज। 15 नंबर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है या फिर 6 नंबर। सो यस गाइस आपके लिए ये भी एनर्जी है। सीरियस यहाँ पे अगेन टेम्पटेशंस डेविल कार्ड की एनर्जीज हैं। नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव चीज़ें आपसे दूर जा रही हैं, आपकी इच्छा पूरी हो रही है और या फिर किसी पर्सन के लिए आपके अंदर ऑब्सेशन है, आपको वो पर्सन चाहिए। ये पर्सन अलग कास्ट रिलीजन की हो सकते हैं आपसे, ठीक है, लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है यहाँ पे। एंड यस यहाँ पे आपकी लाइफ में ऑब्सेशन दिख रहा है, बट हाँ कोई कुछ ना कुछ चैलेंजेस यहाँ पे हैं, बट आपकी इंट्यूशन यहाँ गाइड कर रही है आपको कि कैसे क्या करना है आगे, ओके। एंड आपका बेस चक्रा स्ट्रॉन्ग हो रहा है, मीन्स अगर फाइनेंशियल इश्यूज यहाँ पे हैं वो फाइनेंशियल इश्यूज ख़त्म होते हुए दिख रहे हैं आपकी लाइफ में, ओके। सो आपकी लाइफ में इंजॉयमेंट की एनर्जीज आ रही हैं, पैसा आ रहा है, अबंडेंस आ रही है। एंड 1 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है गाइज, ओके। सो यहाँ से गाइडेंस देख लेते हैं आपके लिए क्या है, आपकी कौन सी wish पुरी हो सकती है गाइज आने वाले समय में, क्या गाइडेंस है आपके लिए, ओके। सो गाइज टीचर वेकन्स की एनर्जी, अगर कुछ लोग टीचिंग फील्ड में जाना चाहते हैं, यस वो जा सकते हैं। मैरी मैगडलीन आई हैं, you have something important to share. Guys ये आपकी wish भी हो सकती है कि अगर आपके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट स्किल है, इंपॉर्टेंट कोई गिफ्ट दे रखा है यूनिवर्स ने, तो उसको आप शेयर कर पाओ दूसरे लोगों से, या कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अगर आपको थर्ड आई चक्रा ओपन होने के बाद ही मिले सो आप उसको शेयर कर पाओ। फॉलो करिए अपने इनर कॉल को एंड शेयर करिए उस चीज़ को, and don't let anything stop you, okay. किसी भी चीज़ को खुद को रोकने मत दो, ओके। सो यहाँ पे आपके लिए आया है गाइस, अ, शकीना कार्ड की एनर्जी, सेक्रेड सेल्फ। आप गाइस अनलीज करिए अपने स्पिरिट को, एक्सप्रेस करिए। यस अगेन वही मैसेज है आपके लिए कि एक्सप्रेस करिए अपने गिफ्ट्स को। And yes dance to sacred rhythm of life, okay. पवित्र रिदम के साथ डांस करिए, आगे बढ़ते रहिए पवित्रता के साथ। एंड सेरापिस बे हैं यहाँ पे, एसेशन की एनर्जी से आगे बढ़िए, मूव करिए ट्रू सेल्फ की तरफ आपके लिए। And yes rise above the darkness, the light is here. So darkness से ऊपर उठने की कोशिश करिए, ठीक है, डार्कनेस से आगे बढ़िए एंड लाइट रोशनी आपकी तरफ आते हुए दिख रही है। एंड आप देख सकते हो अगेन बेस चक्रा, टेम्पटेशंस, डेविल दो बार आ चुका है यहाँ पे, फिर से सेंशुअल एंड सेक्सुअल पावर्स की एनर्जीज आई हैं। सो यस आपकी इस, अ, ये wish भी हो सकती है, या फिर गाइज आपकी तरफ कोई ऐसे पर्सन आए जो आपको love शो करें अपना। सो यस आपकी आपके पार्टनर की sensual and sexual powers increase हो रही हैं, सो इसको अपने वर्क के ऊपर लगाओ, ठीक है। सो लाइफ फोर्स की एनर्जीज हैं, एक्सप्रेस करिए अपने ड्राइविंग पैशन को गाइज, किसके थ्रू, अपने वर्क के थ्रू, अपने काम के थ्रू कर्म करो, और जो एनर्जीज वेस्ट होनी थी वो यहाँ पे किसी जगह काम लगा दो, ओके। सो यस काली माँ आई हैं, फेसिंग फियर की एनर्जीज हैं। सो यस फेस करना सीखो गाइस डर को। आने वाले समय में आप लर्न कर सकते हो कैसे अपने डर के ऊपर काबू करना है। Okay, and yes this is your chance to soar. ये आपका चांस है आगे बढ़ने का, सोर मतलब यस ऊंचाइयाँ छूने का। यस आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आते हुए दिख रही है। बॉटम ऑफ डेक सनत कुमारा की एनर्जीज आई हैं। यस गाइस लाइट एक्टिवेशन की एनर्जी, शाइन योर लाइट, अपनी लाइट को शाइन करने की कोशिश करो। आपकी जो इंटरनल गाइडेंस है वो लाउडली एंड क्लियरली आपको कोई ना कोई मैसेज देना चाहते हैं। ओके, सो यहाँ पे अब मैं आपको कोई अपने हैंडमेड कार्ड्स के थ्रू मैसेज दे देती हूँ, ठीक है। क्या आपके लिए जानना ज़रूरी है इस टाइम, कौन से इंपॉर्टेंट मैसेजेस आपको देना चाहते हैं, कौन सी आपकी विश फुलफिल हो सकती है। टू ऑफ कप्स आया था ना गाइज, यहाँ पे डॉल्फिन लव भी आ चुका है, ठीक है। सो कोई ना कोई यहाँ पे आपको डॉल्फिन लव शो कर सकता है, बहुत ज़्यादा लविंग केयरिंग पार्टनर आपको मिल सकते हैं। सीधे यहाँ पे भी वही एनर्जीज हैं। एंड आपको बहुत सारी ग्रोथ मिलने वाली है, बहुत ग्रो करने वाले हो गाइस, ग्रोथ बूमरैंग की एनर्जीज हैं। डेफिनेटली आपकी लाइफ में बहुत सारी ग्रोथ आ रही है। ओके, सो इंजॉय करने वाले हो आप इस ग्रोथ को आने वाले समय। सीरियस 10,000 प्लस फॉलोअर्स गाइस, आपकी इंस्टाग्राम या कोई भी ऐप पे अगर आप मतलब आप हो एक क्रिएटर तो डेफिनेटली आपकी लाइफ में ये इतने सारे फॉलोअर्स आप हिट कर सकते हो। Okay, humanity first. Okay, so yes आपके लिए ये एनर्जीज हैं कि ह्यूमैनिटी फर्स्ट है गाइस, लोगों की, लोगों का भला करो, ठीक है, हम ह्यूमंस की हेल्प करो, ठीक है। एंड जब भी आपको लगता है कि यस आप इतने हेल्पिंग नेचर के, मतलब हेल्पिंग का आपके अंदर एबिलिटी है, तो हेल्प करना सीखो दूसरों की। यस यहाँ पे भी एमेथिस्ट प्लस दास्ता की एनर्जीज आ चुकी हैं। फर्स्ट पाइल में भी ये दोनों पाइल कार्ड्स आए थे, बट हाँ लॉ ऑफ अट्रैक्शन आप यूज़ करो, अच्छी बात है गाइस, आप अपने लिए मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हो चीज़ों को, एंड यस वो आपकी फुलफिल हो रही हैं, आपकी विशेस फुलफिल की जा रही हैं। अगर आपकी विश थी कि यस आपको ग्रोथ चाहिए अपनी लाइफ में, और यस वो आपको मिलते हुए दिख रही है। कुछ लोग यहाँ पे एमेथिस्ट क्रिस्टल भी परचेज़ करना चाहते हो। बाकी गाइस अगर आपको परचेज़ करना है, अगर आपको लेना है कहीं से, तो आप मुझसे भी ले सकते हो, ठीक है। ब्रेसलेट्स हैं, पेंडेंट हैं, रिंग्स हैं। ओके, सो ब्राज़ीलियन पेंडेंट्स मेरे पास हैं, सो ऑफ कोर्स आप ले सकते हो। बाकी गाइज रीडिंग, पर्सनल रीडिंग आप ले सकते हो। ओके, सो यहाँ पे ओशियन टाइड्स की एनर्जीज हैं। वाओ, ओशियन टाइड्स जैसे आपको पता है गाइज बहुत बड़े बड़े ये चैलेंजेस भी हो सकते हैं, तूफान भी हो सकता है। इसका मीनिंग कि आपकी लाइफ में एकदम से बड़े बड़े चैलेंजेस आपको देखने को मिल रहे हैं, बट हाँ वो एकदम से थम भी जा रहे हैं, है ना। बट ये भी एनर्जीज हो सकते हैं कि आप बहुत ग्रो करने वाले हो, बहुत बड़ी बड़ी उछालें मारने वाले हो, पीक पे पहुंचने वाले हो आप अपनी लाइफ में। ओके, सो यस उसके बाद आपको यहाँ पे ग्रोथ बूमरैंग की एनर्जीज फील हो पाएंगी, है ना। सो एनीवेज गाइस अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो so like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye guys.